आप इस वीडियो में हम बात करेंगे T ten G L video के बारे में। आज आज रात साढ़े नौ बजे मैच है T V H versus I I R. चलिए मैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में आपको बता देता हूँ। यहाँ का जो पिच है वो स्पिनर को अधिकतम मदद देता है। चलिए मैं टीम के बारे में बात बता बात बता रहा हूँ। T V H T V H का प्ले इलेवन इस प्रकार है। D Moloney, R Williamson, J J River, B Jospi, K Siebe, K James, Y Rings, J Lemtho, J James, D Alexander, L Manglesis. देखिए इनका टी वी एच का ये प्ले इलेवन है। इनका जो फेमस पांच बॉलर स्टार बॉलर जो हैं इनका बी जोस्पी जो right arm medium fast bowling करते हैं, D Alexander left arm spin भी बॉलिंग करते हैं, R Williamson left arm orthodox bowling करते हैं, के सीबे ऑफ स्पिन बॉलिंग करते हैं, J James off spin bowling करते हैं। चलिए I R R team के प्लेयर इलेवन के बारे में आपको मैं बताता हूँ। S Naitiram, R James, T Teniver, R Jones, V Lewis, D Dupangi, E Mark, A Jolly, L Lucy, J Marsling. इनका पांच बॉलर जो हर मैच में बॉलिंग करते हैं जिनके बारे में बताता हूँ। जो फर्स्ट ओवर इनके तरफ से I R R की तरफ से V Lewis left arm medium fast bowler, R Jones right arm medium fast bowler, T Teniver off break, L Lucy slow left arm orthodox, D Dupangi right arm medium, J Marsling right arm medium fast. इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ सबसे पहले कि आपको कोई भी टी टेन मैच खेलना है तो एक दो बात को पक्का ध्यान में रखिएगा। T ten match only for दस ओवर का ही मैच होता है। आपको बीस ओवर कवर करने में बहुत ही ज़्यादा कठिनाई नहीं होगा। आप थोड़ा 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 रिस्क लें और टीम बनाएं। जैसे मैं आपको सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आप हेड टू हेड टीम बनाते हैं तो उस टीम में टी वी एच की तरफ से आप इस प्लेयर को आप आज के मैच में हंड्रेड परसेंट लें। D Moloney, R Williamson, J Jariver और बी जोस्पी। जब हेड टू हेड टीम बनाते हैं तब टी वी एच की तरफ से ए बॉलर हंड्रेड परसेंट लेना है आपके टीम में। और I R के तरफ से S Netiram, T Teniver, R John, V Lewis और एस लुइसी और जे जेम्स। टोटल कितने हुए? ग्यारह। मैं आपको स्क्रीन के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि किस प्रकार टीम आपको बनाना है हेड टू हेड में। तो चलिए मैं फर्स्ट वीडियो को एडिट करके आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आप टी वी एच का प्लेयर लीजिए डी मलोनी। डी मलोनी का सिलेक्शन आज के मैच में अठारह परसेंट है। Are Williamson सत्तासी परसेंट, जे जरीवर सत्तर परसेंट, बी जोस्पी छियानवे परसेंट। ये चार हो गया आपको। और अब अभी आप I R की टीम की तरफ से लेंगे जो S Netiram, T Tanveer, R John, R John, Beau Lewis, Beau Lewis. ये टोटल प्लेयर कितना हुआ? आठ प्लेयर। अभी तीन प्लेयर किसको लेना है? देखिए कभी भी टीम लगाते हैं तो जो चीज़, दो चीज़ याद रखिएगा। अगर आप टी वी एच अगर पहले बैटिंग करता है तो टी वी एच की तरफ से D Maloney, R Williamson batting करने आते हैं। तो एक बात ध्यान रखिएगा, टी टेन में कभी भी जो स्टार्टिंग का बॉलर होते हैं ना, वो सिलेक्शन कितना भी परसेंट हो, नब्बे परसेंट हो या सौ परसेंट हो, वो अधिकतम मैच में फ्लॉप जाते हैं। अगर टी वी एच का बॉलिंग आता है, अगर डी मलोनी, are Williamson, देखिए आपके पास कम सिलेक्शन का प्लेयर है डी मलोनी और आर विलियमसन, हर हर बंदे के टीम में आर विलियमसन और डी मलोनी टीम में होंगे। लेकिन अब जब दोनों को लेते हैं ना, तो I R के तरफ से भी लुइस को आप ड्रॉप कर दीजिए। लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि भी लुइस क्या है, चौथा डाउन बैटिंग करने आते हैं, तो आप उसको ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। तो देखिए सबसे प-, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ, ये आठ प्लेयर ले लिए। तो अभी आप देखिए सिलेक्शन देखिए, डी डुपंगी का पंचानवे परसेंट आज के मैच में सिलेक्शन है, जो हर बंदा लेकर जाएंगे। लेकिन क्या है, एल लुइसी, एल लुइसी देखिए, एल लुइसी का सिलेक्शन आपको मैं बता रहा हूँ अठहत्तर परसेंट है, और टी तनवीर हो गया, आर जॉन हो गया। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, V Lewis, R John, T Tanveer और एस नेटिरम, ठीक है, ये हो गया एल लुसी। एक L Lucy head to head में आप लेके जाइए। उसके बाद आपको प्लेयर इसमें से लेना है टी वी एच की तरफ से डी अलेक्जेंडर को आज के मैच में नहीं छोड़ना है। आपके प्लेयर हो गए कितने, दस, दस प्लेयर हो गए। और एक प्लेयर, एक प्लेयर और लेना है, जिसको किसको लेंगे आप, आपके पास बहुत ऑप्शन है। के सेबी को भी ले सकते हैं, के जेम्स को भी ले सकते हैं, उसके बाद आप एल मैकलोरियो को भी ले सकते हैं। लेकिन आप एक काम करें, हेड टू हेड में आप आज के मैच में सबसे इम्पोर्टेंट पिक आपको मैं बताना चाहता हूँ चाहता हूँ। ड्यू डुपंगी तो हर आदमी हर बंदे लेकर जाएंगे। आप एक काम करें, आज के मैच में टी वी एच की तरफ से जे जेम्स को लेकर चल जाएं हेड टू हेड में। और कैप्टन्स ज़्यादा सोचने विचार की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट कैप्टन दीजिए इसमें आर विलियमसन को, आर विलियमसन ही परफेक्ट है। और बी जोस्पी को आप वीसी नहीं दे सकते हैं, लेकिन टी टेनवर को आप वीसी दे सकते हैं। आज का आपका एस एल का टीम इस प्रकार है, जो मैं आपको स्क्रीन के माध्यम से दिखाना चाहता हूँ। देखिए आपका एस एल का ये टीम है, ये सबसे अलग और सबसे परफेक्ट टीम है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।